Hello friends, welcome to my YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू वीडियो में। तो आज है संडे और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Weekly Job Update का पार्ट नंबर 31, जिसमें कि हम डिस्कस करने वाले हैं टॉप फाइव जॉब के बारे में जो कि आपके लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में निकाली गई हैं। उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही Latest Job Update के लिए। डेली ऐसी ही Latest Job Update आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। अगर हम यहाँ पे बात करें अपडेट नंबर फर्स्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये C S I R Central Institute of Medicinal and Aromatics Plant की तरफ से निकाली गई है, जिसका कि एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसीज निकाली गई हैं एडमिनिस्ट्रेटिव एंड टेक्निकल पोस्ट के लिए निकाली गई हैं, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो आपकी 10 फरवरी 2022 रहेगी, जिसमें स्टार्टिंग डेट आपकी 29 दिसंबर 2021 रहने वाली है। काफ़ी अच्छी यहाँ पे आपके लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें आप यहाँ पे ट्वेल्थ पास हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है, ग्रेजुएशन कर रखी है, डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए काफ़ी अच्छी यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इसका डिटेल में वीडियो चेक कर सकते हैं। बाकी की आप इसकी पूरे डिटेल्स के लिए आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप GK by Dinesh sir भी विजिट कर सकते हैं, वहां पर आपको ये सारा ऑफिशियल नोटिस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको इसका सिलेबस मोड दिया गया है, जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन रहेगा, सिलेबस दिया गया है, सारा यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें फॉर्म को अप्लाई करने की, अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना पड़ेगा, जिसका कि मैं आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इसके डिटेल वीडियो में, वहां से जाके आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो एप्लीकेशन फीस रहने वाली है हंड्रेड रुपीज़ रहेगी, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। S C S T, P W D candidates, women candidates and abroad candidates के लिए यहाँ पे नहीं रहने वाली है। अदर कैंडिडेट्स के लिए हंड्रेड रुपीज़ फीस रहेगी। काफ़ी अच्छी आपके लिए वैकेंसी निकाली गई है सी एस आई आर की तरफ से, तो ये वीडियो को जरूर वॉच करके आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात करें आज की सेकंड अपडेट की, जो सेकंड अपडेट रहने वाली है employ state corporation of India limited की तरफ से निकाली गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई एस आई सी की तरफ से ये रिक्रूटमेंट निकाली गई है और यहाँ पे जो वैकेंसीज निकाली गई हैं पैंतीस सौ प्लस आपके लिए यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली हैं, जिसमें कि आपके यहाँ पे डिफरेंट रीजन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये महाराष्ट्र रीजन की वैकेंसीज आपको मैं दिखाने वाला हूँ। रेगुलर बेसिस पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आपका रहेगा ई एस आई सी में, जिसमें कि आपकी स्टेनोग्राफर, डिवीजन क्लर्क, उसके अलावा यहाँ पे मल्टी टास्किंग स्टाफ की वैकेंसीज रहने वाली हैं। जो यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई हैं वो आपकी 318 अपर डिवीजन क्लर्क की निकाली गई हैं, 18 आपकी स्टेनोग्राफर की, 258 आपके मल्टीटास्किंग स्टाफ की रहने वाली हैं। ये जो वैकेंसीज रहेंगी आपके सिर्फ महाराष्ट्र रीजन की रहने वाली हैं। अदर रीजन के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, बाकी पे आपको जो सारे ऑफिशियल नोटिस मिल जाएंगे।
सारे रीजन के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है, टोटल वैकेंसीज आपकी पैंतीस सौ प्लस यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बाकी की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे आपकी मिनिमम डिग्री होनी चाहिए जो कि आप अपर डिवीजन क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनो के लिए आपके ट्वेल्थ पास हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मैट्रिकुलेट हैं अगर आप एमटीएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट 18 से 27 आपकी रहने वाली है अपर डिवीजन क्लर्क एंड स्टेनो के लिए। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 18 से 25 आपकी रहने वाली है। बाकी अदर आप यहाँ पे इनके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू अप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी लास्ट डेट आपकी 15 फरवरी 2022 दी गई है। इसमें जो आपकी वैकेंसीज रहेंगी वो आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। सभी रीजन के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई हैं। एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन के लिए आपको पूरा यहाँ पे दिया गया है प्रोसेस, आप इसमें देख सकते हैं। टू फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे S C S T P W D departmental candidates, female candidates and ex serviceman candidates के लिए रहेगी। ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस यहाँ पे रहने वाली है। बाकी इसमें सिलेबस भी आपको दिया गया है, जो भी यहाँ पर पोस्ट देख सकते हैं, एग्जाम स्कीम आपकी यहाँ पे दी गई है। इसका डिटेल वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो थर्ड अपडेट रहने वाली है जूट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से निकाली गई है, इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट निकाली गई है नॉन एग्जीक्यूटिव कार्डियर की पोस्ट के लिए निकाली गई है। यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है अकाउंटेंट की निकाली गई है, जूनियर असिस्टेंट की, जूनियर इंस्पेक्टर की निकाली गई है। इसमें ट्वेल्थ पास हैं, अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो आप यहाँ पे डिटेल में चेक कर सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें इनके अपर एज की, तो यहाँ पे आपको एज लिमिट दी गई है जो कि आप देख सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना पड़ेगा। इसमें जो आपकी वैकेंसीज रहेंगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नॉन रिफंडेबल फीस आपकी टू हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है, जो कि general OBC and EWS candidates के लिए रहेगी। बाकी सिलेक्शन प्रोसेस आपका सीबीटी टेस्ट रहेगा, ऑनलाइन टेस्ट आपका ये लिया जाएगा, इसके बेसिस पे सिलेक्शन की जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर आपकी जो लास्ट डेट रहेगी मैंने आपको बता दी है, लास्ट डेट यहाँ पे तेरह एक दो हज़ार बाईस दी गई है। इसमें स्टार्टिंग डेट आपकी जो रहेगी चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। सीबीटी टेस्ट की आपको अनाउंस कर दी जाएगी बाद में, जो भी आप यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस, अपना फ़ोन नंबर प्रोवाइड करेंगे, वहाँ पर आपको जो वो इंटीमेट कर दिया जाएगा। तो बात करें आज के फोर्थ अपडेट की। फोर्थ अपडेट जो रहने वाला है एनएचपीसी लिमिटेड की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई हैं फ्रेशर कैंडिडेट के लिए निकाली गई हैं, बट यहाँ पे गेट 2021 का स्कोर आपके लिए यहाँ पे जो वो इसेंशियल क्वालिफिकेशन दी गई है। इसमें आप देख सकते हैं ट्रेनी सिविल के लिए वैकेंसी निकाली गई है, उसके अलावा ट्रेनी इंजीनियर मैकेनिकल की, इलेक्ट्रिकल की एंड आपके ट्रेनी ऑफिसर फाइनेंस में ट्रेनी ऑफिसर कंपनी सेक्रेटरी की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें आपकी डिग्री मांगी गई है, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। गेट 2021 के स्कोर के बेसिस पे ही आपकी यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो फॉर्म को अप्लाई कर लें। इसकी लास्ट डेट मैं आपको बता देता हूँ, जो भी यहाँ पे इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, इसकी जो लास्ट डेट रहेगी सतारह एक दो हज़ार बाईस रहेगी एंड बाईस बारह दो हज़ार इक्कीस इसकी जो है वो स्टार्टिंग डेट रहने वाली है। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो फॉर्म को अप्लाई कर लें। बात करें आज की लास्ट अपडेट की।
जो लास्ट अपडेट रहने वाली है प्लाज्मा रिसर्च की तरफ से निकाली गई है। इंस्टीट्यूट ऑफ प्लाज्मा रिसर्च की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रोजेक्ट साइंटिस्ट आपके असिस्टेंट की वैकेंसी निकाली गई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल वैकेंसीज आपको यहाँ पे दी गई हैं। कंप्यूटर एप्लीकेशन ब्रांच में फोर वैकेंसी रहेंगी। बैचलर डिग्री आपकी बीसीए मांगी गई है। इलेक्ट्रिकल में आपकी यहाँ पे 18 वैकेंसीज रहेंगी। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल में आपका होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका डिप्लोमा होना चाहिए, टेन वैकेंसीज रहेंगी। इंस्ट्रूमेंटेशन में आपका डिप्लोमा है, अप्लाई कर सकते हैं फाइव आपकी पोस्ट के साथ में। मैकेनिकल में 28 पोस्ट रहेंगी, जिसमें मैकेनिकल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा आपका होना चाहिए। 16 वैकेंसी आपकी रहेंगी फिजिक्स के लिए। बैचलर डिग्री आपकी फिजिक्स में होनी चाहिए। काफ़ी अच्छी आपके लिए वैकेंसी रहने वाली है। ट्वेंटी थाउजेंड प्लस आपको प्लस एच आर दिया जाएगा। इसमें जो आपकी सैलरी रहेगी twenty thousand plus H R रहेगा। मैक्सिमम एज थर्टी फाइव यहाँ पे रहने वाली है। उसमें जो आपकी एप्लीकेशन फीस रहेगी टू हंड्रेड रुपीज़ रहेगी जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। S C S T P W D candidates, ex serviceman candidates, female candidates के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रहने वाली है। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना पड़ेगा, जिसमें आप यहाँ पे डिटेल में चेक कर सकते हैं। इसका मैंने डिटेल में ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके आप इसका full video वॉच कर सकते हैं एंड फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट यहाँ पे भी सतारह एक दो हज़ार बाईस दी गई है। इसके थ्रू आप जो वो लिंक यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली वहां से जाके भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा latest job update के लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको जो वो डेली नोटिफिकेशन प्रोवाइड की जाती हैं, ऑफिशियल नोटिस वहां पे आपको डाले जाते हैं। उसके अलावा जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस आपको वहां पे दिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और ऐसे ही latest job update के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, good bye, take care.